नेक्स्ट क्वेश्चन, uh, 2015 का सवाल है। क्वेश्चन से figure below shows two paths that may be taken by a gas, uh, to go from a state A to state C. Uh, in process AB, 400 joule of heat is added to the system and in process BC, 100 joule of heat is added to the system. सवाल है heat absorbed by the system, uh, in the process AC will be. Again सवाल मुश्किल नहीं है पर लंबा है, इसको एग्जाम हॉल में करने में आपको टाइम लग जाएगा, ठीक है। सो, इस तरह के सवालों को एंड में अटेम्प्ट करना और इसके लिए टाइम बचा के रखना, ठीक है। सो, सवाल पहले समझते हैं क्या है, फिर मैं समझाता हूँ यहाँ हो क्या रहा है। सो, अपना एक साइ-, अ, दो, अच्छा साइक्लिक प्रोसेस नहीं है, यहाँ से ए से बी होते हुए सी आप गए हैं, अ, ए से बी होते हुए सी गए हैं, ये अपना एक रास्ता हमने यहाँ पे लिया है। दूसरा रास्ता हम ले सकते थे या जो हमने लिया है वो ये है कि ए से आप स-, सी डायरेक्ट पहुँचे, ये आपका, अ, दो रास्ते हैं। नाउ इस केस में आपका जो वॉल्यूम चेंज हुआ है वो है आपका, अ, 2 से 4। तो एक काम करते हैं, इसको कह लेते हैं, अ, ये टू we not और यहाँ से आपका फोर we not, और we not की वैल्यू अलग से साइड में लिख लेंगे हम बाद में, ठीक है, कैलकुलेशन में बाद में देख लेंगे, ठीक है। और प्रेशर जो है वो आपका चेंज हुआ है 2 से 6, सो ये आपको इसको कह लेते हैं टू पी नॉट और यहाँ से प्रेशर चेंज हुआ है आपका six P naught, let's say that, ठीक है। ये आपकी अगेन, अ, पी नॉट की जो वैल्यू आएगी उसको बाद में लिख लेंगे, ठीक है। हाँ, कैलकुलेशन में देख लेंगे, पहले समझते हैं सवाल क्या है, उसमें करना क्या है ना। इस सवाल में हो ये रहा है कि यहाँ जब आप यहाँ से यहाँ गए तो आपने इसमें पहले वाले प्रोसेस में, आ, इन process AB 400 joule हमने हीट ऐड की है, यहाँ पे 400 जूल ऐड किए। इस वाले प्रोसेस में हमने 100 जूल ऐड किए। हमें बताना है यहाँ पे जो आपका डेल्टा क्यू आएगा ए सी वो कितना होएगा ना। इसकी अगर हम इक्वेशन लिखें तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से हम ये कह सकते हैं कि डेल्टा क्यू ए सी जो है, आ, आ, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स कहता है कि डेल्टा क्यू जो है, आ, will be equal to delta U, आ, जो आपका ए सी आएगा plus delta W A C आएगा। Now delta A सी की अगर हम, अ, डेल्टा यू की बात करें, नाउ इस केस में अगर हम delta, uh, U A, uh, internal energy में चेंज ए से सी की बात करें तो ये एग्जैक्ट वही वैल्यू होएगी, अ, जो आपकी delta U A B C का प्रोसेस होएगा, बिकॉज यहाँ पे आपका इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट सेम है, तो यहाँ पे आपकी सेम वैल्यू आनी चाहिए। नाउ इसको वैल्यू को निकालने के लिए हमें दो बार आपका एक्चुअली सवाल में तीन बार फर्स्ट लॉ, अ, आपका फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लगेगा। इस वैल्यू को निकालने के लिए आप इसको लिखेंगे पहले डेल्टा यू ए बी और उसके साथ आएगा डेल्टा यू आपका बी सी। इन दोनों की वैल्यू हमें पहले एक बार यहाँ फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लगाना पड़ेगा, दूसरा यहाँ लगाना पड़ेगा, उससे ये दो वैल्यू आएंगी, दोनों को ऐड करके ये वैल्यू आएगी जो इसके बराबर होएगी। ये वैल्यू आपका delta A W A C जो है वो आपका इस एरिया अंडर द कर्व से ये आपका, अ, ये वैल्यू आ जाएगी एरिया की।
और उससे आपका क्यू ए सी आ जाएगा। तो सवाल मुश्किल नहीं है आपका, बस लंबा है, ठीक है। तो सबसे पहले चालू करते हैं, इन दोनों की वैल्यू निकालते हैं। तो फर्स्ट लॉ अगर हम बात करें, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स लगाएं ए से बी प्रोसेस में, ए से बी जब हम गए हैं तो आपका फर्स्ट लॉ कहता है delta Q, uh, will be equal to delta U plus delta W. Now इस केस में क्योंकि आपका ये जो प्रोसेस है ए बी जो आपका प्रोसेस है ये आपका आइसोकोरिक प्रोसेस है ए बी, तो इसमें आपका वर्क डन जीरो होएगा, ठीक है। ये वर्क डन जीरो होएगा बिकॉज यहाँ पे वॉल्यूम में कोई चेंज आ ही नहीं रहा है। तो इस केस में आपकी डेल्टा यू की जो वैल्यू है, डेल्टा यू ए बी, वो वैल्यू हो जाएगी डेल्टा क्यू के, और उसकी वैल्यू अपने को 400 जूल दे रखी है, ठीक है। तो ये एक बार मुश्किल, अगेन मुश्किल नहीं है, लंबा है, ठीक है। सो ये डेल्टा यू ए बी की वैल्यू आ गई। अब प्रोसेस की बात करें बी सी की, बी से जब हम सी गए हैं तो इस वाले केस में जो आपकी डेल्टा, लाइट इस केस में फिर एक बार फर्स्ट लॉ लिखते हैं, delta U will be equal to delta U plus delta W. Now इस केस में अगर डेल्टा डब्ल्यू लिखेंगे तो डेल्टा डब्ल्यू की वैल्यू आएगी एरिया अंडर द कर्व, ठीक है। तो और आपकी जो डेल्टा यू है वो हो जाएगा डेल्टा क्यू अपना दे रखा है 100 जूल माइनस, ये आपका 100 आ गया, डेल्टा यू 100 जूल माइनस डेल्टा डब्ल्यू लिखना है, तो डेल्टा डब्ल्यू जो आएगा उसको हम यहाँ पे लिख लेते हैं। एक काम करते हैं, अभी तो उसको ऐसे ही लिख लेते हैं, आपका एरिया अंडर द कर्व। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, यहाँ से यहाँ तक six P naught multiplied by इनके बीच का जो डिफरेंस है वो आ गया two P naught, two V naught. ये आपका, डेल्टा यू आ गया hundred minus twelve P naught V naught. Again इसकी वैल्यू बाद में डाल लेंगे। मैं सवाल को, जैसे लोगों को Maths दिखती है ना, वो कहते हैं अरे Physics डिफिकल्ट है। Physics डिफिकल्ट नहीं, कैलकुलेशन लंबी है थोड़ी सी, ठीक है। चलो अब उसके बाद यहाँ पे बात करते हैं अगले उसकी। तो ये आपका डेल्टा यू आ गया, बी से सी का। अब यहाँ पे क्यू ए सी जो हमें बताना है, सो क्यू, आपका ए सी उसकी वैल्यू हो गई, इन दोनों को हम ऐड कर सकते हैं। तो पहली वाली वैल्यू आ गई आपकी 400 जूल, प्लस, ये वाली वैल्यू आ गई, सो ये होगी आपकी 100 minus twelve P naught V naught, ये आपका, क्यू ये बन गया, डेल्टा यू आ गया। अब बचिए आपका डेल्टा डब्ल्यू निकालना है, तो इसको प्लस ऐड करेंगे यहाँ से यहाँ का ये वर्क डन। तो इस वर्क डन को करने के लिए अगर तो आपको ट्रेपीजियम का एरिया आता है बहुत बढ़िया, नहीं आता तो एक ट्राइंगल और एक रेक्टेंगल का एरिया हमने ऐड करना है, ठीक है। तो इस रेक्टेंगल का एरिया अगर हम देखेंगे तो इस रेक्टेंगल का एरिया आएगा ये 2 और ये 2 यानी कि four P naught, four P naught V naught plus इसका एरिया देखेंगे तो आएगा हाफ मल्टीप्लाइड बाय 2 और इनका बीच का डिफरेंस 4, तो ये आ जाएगा half multiplied by two V multiplied by four P naught. तो आपकी इसकी वैल्यू हो गई 400 प्लस, सौ ऐड करके ये 500, जूल, ऑलराइट, माइनस Twelve P naught V naught और प्लस ये आ गया आपका चार और ये आ गया चार यानी कि आठ पी नॉट वी नॉट, यानी कि वैल्यू हो गई पाँच सौ minus four P naught V naught. बस अब पी नॉट वी नॉट की वैल्यू रख देनी है, ठीक है। सो पी नॉट वी नॉट की अगर वैल्यू देखेंगे तो ये आपने जो वैल्यू दी हुई है सवाल में ये है टेन टू द पावर फोर, आपका पी नॉट जो हो जाएगा वो ten to the power four हो जाएगा और वॉल्यूम जो है ग्राफ के हिसाब से उसके हिसाब से आपका वी नॉट जो हो जाएगा वो हो जाएगा ten to the power minus three. तो इसकी हम वैल्यू रख देंगे तो ये हो गया five hundred, uh, minus four multiplied by ten to the power four, uh, multiplied by ten to the power minus three, ये फोर्टी बन गया, यानी कि आपका आंसर आ गया four sixty, uh, joule. So that will be your right answer. So based on this हम कह सकते हैं कि option number A four sixty joule would be the right choice.